हो गया है और हिमालियन का ये ट्रिप मीटर भी आप्टोमेटिकली स्टार्ट हो गया है फर्मवेर अप्डेटेड सेक्सेस्फुली इस बाइक में पेट्रोल डलाया उसके बाद भी 16 किलो मीटर ही दिखा रही कि अभी मेरी बाइक चलेगी कि कोई अप्डेट तो नहीं आया है इसके लिए तो मैं वो चेक करने जा रहा हूं और आपको दिखाता हूं कि अप्डेट कैसे होता है अभी तक 20% हुआ है इसा आप देख सकते हैं तो अप्डेट चेक करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फोन में रॉयलम फील का आप डालना होगा और अप डालने के बाद अपना डिवाइस आपको कनेट करना पड़ेगा अभी ये डिसकनेक्टेड है मैं इसको कनेक्ट पर क्लिक करता हूं एंड दन डिवाइस पे क्लिक करता हूँ तो यह बुला वाइफाइ ओन करो तो भाई वाइफाइए ब्लूटू दोनों ओन करने पड़ते हैं भिर अपने डिवाइस पे क्लिक कर दिया और जैसे यह कनेक्ट हो जाएगा तो यह लिक्किया आजाता है connected अपने device पर जाता हूं and फिर मैं three dots पर click करूंगा information setting and यहां पर देख सकते हैं software update and इस पर लिखा हुआ update now so मैं it will reconnect automatically so मैंने and then फिर नीचे आ जाता है version is available and ready to install फिर मैं इसको install करेता हूं कुछ है दूरिं दिस अप्डेट प्लीज फॉलो दे इंस्ट्रेक्शन दूर्ट सब्सक्राइब अच्छी खासी चल लगी है and now it's installing तो अभी तक 20% हुआ है यसा आप देख सकते हैं and यहां पर भी आप देख सकते हैं do not turn off your vehicle update two out of five तो यह चला है अभी अब यह भी स्टार्ट हो गया है तो इस तरीके के console से काफी benefit होने वाला है end user customers को भी जैसे पुरानी bike देख लीजे उसमें जो console आ गया जो आपका meter आ गया वैसे ही रहता है तो अब इसमें नॉर्म mobile phones की में जैसे application में updates आते हैं तो वैसे updates देके रोयल आपको नए features भी प्रोवाइड कर पाएगा 84% complete हो गया है और यह लास्ट package पे है अपने फाइफ आफ फाइफ के installation पे दो में टॉल लगेगा तो installation complete हो गया है और से software updated तो software update हो गया है और हिमालेयन का यह trip meter भी automatically start हो गया है firmware updated successfully message आ गया है and let's see अब मैं अपना phone को connect करता हूँ so it's automatically connected and फिर से में three dots पे click करके information center पे जाता हूँ so अब यहाँ पे देखिए यह current version दे रहा है यहाँ पे आपको update now का option नहीं आ रहा है so firmware upgrade हो गया है चलते हैं यहाँ से देखते हैं को जो मेरे को meter में fuel gauge का भी problem आ रहा था वो solve हुआ है के नहीं let's see क्या क्या update हुए है तो एक बार map connect करके भी देख लेते हैं कि कैसा चलता यह अब यह turn by turn दिखा रहा है जैसे मैं मोड चेंज करूंगा तो यहाँ पे पूरा navigation दिखाए लगेगा करेक्ट और phone को रखते हैं pocket में क्योंकि pocket में है rocket चालो भाईया तो अब मैं deviate होने वाला हूं यह मेरे को बोला है कि भाई left में जाओ लेकिन मैं सीधे जाओंगा देखते हैं कि अपडेट करता है किनी मैप तो री राउटिंग होने लगी है तो फर्मवेर अपग्रेड से यह फाइदा हो गया मेरे को जैसा मैंने बोला कि री राउटिंग होने लगी है जो पहले मेरे को प्राब्लम आ रही था थी तो फिर अपडेट होने से पहले तो मेरी दो बेसिकली प्राब्लम सॉल हुई है बट एक प्राब्लम मेरी बढ़ गई है जो इंजन का सिंबल है तो आया था भाई अपनी कार की चाभी का कवर लेने के लिए उसकी केसिंग लेने के लिए लेकिन मिली नहीं चलिए फिर चलते हैं ठीक है थैंक यू अब भाईया ने चैनल भी सब्सक्राइब किया है जो इंजन का सिंबल आ रहा था वो प्रावलम भी सॉल हो गई है तो अब मेरे को शोरूम जाने के जरूरत नहीं है पर्फेक्टली हो गई है बस यह फ्लिक्रिंग वाला प्रावलम थोड़ा सॉल हो जाए ना तो फिर भाई मजा ही आ जाए अगर आप मेरे चैनल पर पहली वारा है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब किये भी ना मज जाए कमेंट करें लाइक करें शेयर करें अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ मिलता हूं आपको नेक्स ब्लॉग में तब तक के लिए बाई, सेफ राइडिंग, इट, स्लीप, राइड और रिपीट, सी यू